हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। अगर नहीं रख रहे हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि किसी भी सिचुएशन में आप लोग हैं, लेकिन आपको खुद को प्रायोरिटी ज़रूर देनी है। ये देखिए, प्यारी प्यारी कैंडल्स हैं हमारे पास आज। तो आज की रीडिंग है pick a candle reading. Yes, ये है हमारी वेनिला फ्लेवर की बहुत ही ब्यूटीफुल सी प्रिटी सी वाइट कैंडल और ये है हमारी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की बहुत ही प्रिटी सी क्यूट सी रेड कैंडल। जिस भी कैंडल की तरफ आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं उस कैंडल को चूज़ करके आप अपनी रीडिंग वहाँ से देखना शुरू कर सकते हैं। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स, वैसे तो आप लोगों ने you know title देख ही लिया होगा, लेकिन स्टिल मैं बता देती हूँ, हम चेक करेंगे नवंबर 2023 आप लोगों के रिश्ते के लिए कैसा रहेगा, क्या हो सकता है नवंबर 2023 में आप लोगों के कनेक्शन में, क्या गाइडेंस है, क्या ब्लॉकेज है, कैसे वो ब्लॉकेज रिमूव हो सकती है, ईच एंड एवरीथिंग जो भी यहाँ पर डिवाइन मुझे गाइड करेगी 110% मैं आप लोगों को बताऊंगी। आई होप आप लोगों ने कैंडल चूज़ कर ली है, अगर नहीं की है तो वीडियो को पोस्ट करें और चूज़ करें। यस, पर्सनल रीडिंग्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, जिसकी डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर आप लोगों को लगता है कि आपको ऐसी रीडिंग चाहिए जिसमें सिर्फ आपकी और आपके पर्सन की बात हो, तो आप पर्सनल रीडिंग्स बुक करवा सकते हैं। सो, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए चलते हैं रीडिंग की ओर। वेलकम pile 1, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सी वाइट कैंडल चूज़ की है। हम लोग चेक कर रहे हैं नवंबर 2023 आप लोगों के कनेक्शन में कैसा रहेगा, क्या हो सकता है, क्या हो पाएगा, क्या होगा, क्या नहीं हो पाएगा, और क्या ब्लॉकेजेस रहेंगी, कैसे रिमूव हो सकती हैं। जो भी यहाँ पे डिवाइन मुझे बताएगी 110% मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, पॉजिटिव energies को एक्सचेंज करें, वीडियो को जल्दी से लाइक करें। ओम साई राम, ओम नमः शिवाय। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं नवंबर 2023 का मंथ मेरे व्यूअर्स के love and relationship में कैसा रहेगा। ओम नमः शिवाय। तो फर्स्ट कार्ड है हमारे पास सिक्स ऑफ सोर्ड्स, सेकंड है knight of wands and bottom की एनर्जी है knight of swords. Okay friends, मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप अपने पर्सन के ईगो, उसके ईगोइस्टिक बिहेवियर से और गुस्से से, एंगर से या फिर इन एंड आउट फ़ेज़ से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब और परेशान हो चुके हैं। स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप में से बहुत सारे लोगों को नवंबर में लगने लगेगा कि या तो आपको इस कनेक्शन से मूव ऑन कर लेना चाहिए या फिर आपको पोज ले लेना चाहिए, एक ब्रेक ले लेना चाहिए एंड अपने पर्सन पर आपको ज़्यादा अटेंशन नहीं देनी चाहिए। हो सकता है आप में से कई लोग ना कहीं अकेले ट्रैवलिंग पर निकल जाएं, कहीं you know किसी तरह के मेडिटेशन कोर्स को ज्वाइन कर लें या किसी शांत जगह पर जाकर टाइम स्पेंड करें। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। मैं स्ट्रांगली यहाँ पे फील कर पा रही हूँ कि कई लोग किसी ऐसे पर्सन से डील कर रहे हैं जो इस कनेक्शन में सिर्फ अपनी और अपनी चलाते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है आप लोग काफ़ी डिस्टर्ब और परेशान ऑलरेडी हैं जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे ओवरऑल energies की बात करूँ तो ऐसा लगता है कि नवंबर का लाइक शुरू के टेन डेज़, अगर हम बात करें शुरू के टेन डेज़ की, तो आप लोगों का कनेक्शन जैसा अब चल रहा है जब आप रीडिंग देख रहे हैं तब वैसा ही चलेगा, कोई चेंज आता हुआ नहीं दिखाई देता। और अगर बात करें अगले टेन डेज़ की, तो उस टाइम पीरियड के दौरान ऐसा दिखाई देता है कि आपके पर्सन का आपके ऊपर अटेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। वो मैग्नेट की तरह आपकी तरफ खींचते हुए आने लगेंगे। अगले दस दिन जो हैं वो बहुत ही अच्छे रहेंगे। दैट मीन्स इलेवन से ट्वेंटी तक नवंबर जो है वो आप लोगों के कनेक्शन में कुछ ऐसा रहने वाला है कि आपके पर्सन ना आप में से बहुत सारे लोगों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेने लगेंगे, काफ़ी पैशनेट हो जाएंगे for you. Romantic, lovey dovey energy, sexual energies काफ़ी ज़्यादा हाई होती हुई दिखाई देती हैं। एंड इस टाइम फ्रेम में काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी आ रही है कि आप में से बहुत सारे लोग अगर वेट कर रहे हैं रिकन्सिलेशन का, तो 11 से 20 नवंबर के बीच में बहुत सारे लोगों का रिकन्सिलेशन हो सकता है। एंड अगर बात करें 21 नवंबर से 30 नवंबर तक की, तो मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन, आपके पर्सन आपके बिना रह नहीं पाएंगे। चाहे आप उनकी बात मानें, चाहे आप उनकी बात ना मानें, you know चाहे वो कंप्लेंट्स दें, लेकिन वो आपकी तरफ आने की पूरी कोशिश करेंगे। एंड अगर कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है, कोई मैनिपुलेटिव पर्सन है जिसकी बातों को सुनकर आपके पर्सन ने आपसे डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है, तो ऐसे में हो सकता है कि आपके पर्सन का भी उनके साथ किसी तरह का कोई आर्ग्यूमेंट हो जाए, वैसी पॉसिबिलिटीज़ भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। स्ट्रॉन्गली मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि नवंबर के शुरू के टेन डेज़ आप लोग बहुत शांत रहेंगे, अपनी खुद की लाइफ पे फोकस करेंगे, लेकिन फिर इलेवन से ट्वेंटी के बीच में आपका अट्रैक्शन फिर आपके पर्सन की तरफ काफ़ी ज़्यादा जाने लगेगा एंड ट्वेंटी वन से थर्टी के बीच में अगेन आपको उनकी हरकतों पर गुस्सा आने लगेगा। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। अगर मैं ओवरऑल एनर्जी चेक करूं पूरे नवंबर की कैसी रहेंगी, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं। ओम नमः शिवाय। टेन ऑफ वैंस का कार्ड है और नाइन ऑफ वैंस का कार्ड है। ऐसा लग रहा है कि एक पर्सन इस कनेक्शन में ओवरबर्डन्ड है, टेंस्ड है, परेशान है, डिप्रेस्ड है, वेट कर रहा है सेकंड पर्सन के एक्शन का। वैसी वाइब्रेशन ओवरऑल energies में आ रही है। और चेक करते हैं ओवरऑल energies नवंबर मंथ की। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं ओवरऑल energies नवंबर मंथ की। किंग ऑफ सोर्ड्स की energies हैं। ऐसा लग रहा है अगेन कि आपके पर्सन के ईगो, एंगर, एटीट्यूड की वजह से आप में से बहुत सारे लोग ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo and Sag की energies काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं। Six, fifteen, twenty four, two, eleven, twenty nine, twenty, four, twenty two, thirteen and thirty one important numbers and important dates हो सकती हैं आपके लिए, आपके पर्सन के लिए या आप दोनों के रिश्ते के लिए। आप में से कई लोग सेम जेंडर रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं, वैसी वाइब्रेशंस भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आ रही हैं। सो, नवंबर में आप में से बहुत सारे लोगों का रिकन्सिलेशन हो सकता है। अगर आप वेट कर रहे हैं रिकन्सिलेशन का तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं रिकन्सिलेशन होने के। अगर आप वेट कर रहे हैं you know living relationship में आने का या फिर फटाफट से रोमांटिक एनर्जी या रोमांटिक और लवी डवी एनर्जी को स्टार्ट करने का, दैट मीन्स आपका मन है कि आपके पर्सन आपको प्रपोज करें, आपके साथ you know अच्छी अच्छी लवी वाइब्रेशन वाली या रोमांटिक टॉक करें या फिर आपके साथ कहीं घूमने जाएं, तो उसकी पॉसिबिलिटीज़ नवंबर में काफ़ी अच्छी रहेंगी। फाइनली फ्रेंड्स, हम लोग चेक करेंगे कि नवंबर में आपके लिए क्या एडवाइस है, सो that ये जो थोड़ी बहुत ब्लॉकेजेस हैं जिसमें आपके पर्सन के मूड अच्छे नहीं हैं, आपके ऊपर ज़्यादा अटेंशन नहीं दे रहे हैं या आपसे किसी किस्म का you know दूरी बना रखी है और भाग रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, ऐसे में आपको क्या करना चाहिए नवंबर के मंथ में। तो गाइडेंस यहाँ पे ये है कि अगर आपके पर्सन आपके क्लोज आना चाहते हैं तो आपको हेजिटेट नहीं होना चाहिए, ठीक है।
आपको उन्हें एक्सेप्ट करना चाहिए एंड इस प्यारे से मोमेंट को, इन प्यारे से क्षणों को इंजॉय करना चाहिए। बॉटम में है कन्फ्रंट, अपने ट्रिगर से बाहर निकलिए, ठीक है। कुछ मुश्किलें हैं उनका कॉन्फिडेंटली सामना कीजिए, किसी भी चीज़ से घबराइए नहीं, ट्रिगर मत होइए, परेशान मत होइए, जितना हो सके पॉजिटिव रहें। एंड अगर आप ओवर इमोशनल हैं तो चंद्रमा को एवरी नाइट ज़रूर थोड़े टाइम देखें, under the moon, under the stars आप लोग वॉक करें, टाइम स्पेंड करें, उनसे हीलिंग वाइब्रेशंस लें एंड अपने पर्सन को लविंग वाइब्रेशन सेंड करें। Thank you so much for watching friends, may God bless you, take care. If you like don't forget to thumbs up and share this in your group. अगर आपसे ये रेजोनेट नहीं की है तो आप लोग पाइल नंबर टू जाकर भी चेक कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, take care. Hey friends, welcome pile number two, जिन्होंने ब्यूटीफुल सी रेड कैंडल चूज़ किए हैं। हम लोग चेक कर रहे हैं नवंबर 2023 आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। रीडिंग फ्रेंड्स जनरल है, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखें, जो ना रेजोनेट करे उसे जाने दें। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं नवंबर 2023 जिन्होंने भी ये रेड कैंडल चूज़ की है उनके लिए कैसा रहेगा, उनके कनेक्शन के लिए कैसा रहेगा। ओम नमः शिवाय, ओम साई राम। फर्स्ट कार्ड है हमारा एस ऑफ सोर्ड्स, सेकंड है हमारा knight of cups and third है हमारा यहाँ पर किंग ऑफ वैंड्स की energy. Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo and Sagittarius, ये energies यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं। हो सकता है आप इन energies से डील कर रहे हैं या फिर आपके पर्सन। फ्रेंड्स, मैं स्ट्रांगली यहाँ पर फील कर पा रही हूँ, अगर नवंबर 2023 की मैं बात करूँ तो आप लोगों के कनेक्शन में जो स्ट्रांगली मैं फील कर पा रही हूँ वो ये है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा जगल कर रहे हैं। आपको नहीं समझ में आ रहा कि आपको इस कनेक्शन में रहना चाहिए या फिर मूव ऑन कर लेना चाहिए। आपको नहीं समझ में आ रहा कि आपको आपके पर्सन को प्यार से हैंडल करना चाहिए या फिर उन पर सारा अपना गुस्सा निकाल देना चाहिए। आपको नहीं समझ में आता कि इस कनेक्शन में इस पर्सन को मैं किस तरीके से हैंडल करूं, जिस तरीके से आ, ये पर्सन आपकी बातों को समझे, अंडरस्टैंड करें एंड इस कनेक्शन के लिए कुछ पॉजिटिव एक्शन ले पाएँ। हो क्या रहा है कि जब आप बहुत ज़्यादा इस पर्सन पे अटेंशन देते हैं तो ये आपको इग्नोर करने लगते हैं, आपसे भागने लगते हैं, आपको अवॉइड करने लगते हैं। जब आप रुक जाते हैं, थम जाते हैं, बैठ जाते हैं तो ये पर्सन आपको फॉलो करने लगते हैं।
आप में से कुछ लोगों को तो ये भी समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये पर्सन चाहते क्या हैं। आई होप फ्रेंड्स ये रीडिंग आपसे रेजोनेट कर रही होगी, नहीं कर रही है तो आप लोग pile number 1 जाकर भी चेक कर सकते हैं। अगर मैं इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूं तो 1, 19, 28, 10, 2, 11, 29, 20, 4, 22, 13 एंड 31 काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर्स और डेट्स यहाँ पर दिखाई देती हैं। हो सकता है ये नंबर और डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हों, आपके पर्सन के लिए इंपॉर्टेंट हो या फिर आप दोनों के रिश्ते के लिए इंपॉर्टेंट हो। फ्रेंड्स, मैं स्ट्रांगली यहाँ पर फील कर पा रही हूँ कि अगर नवंबर के शुरू के 10 दिन की बात की जाए तो ऐसी सिचुएशन रह सकती है आर या पार वाली। यस, या तो आपको लगेगा कि आपके पर्सन आपसे क्लियर कट बात करें या फिर आपको लगेगा कि आप, आपको उनसे बात ही नहीं करनी। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। नवंबर के 10 दिनों में हो सकता है आपको ऐसा लगे कि या तो खुल के बताएं वो कि वो क्या चाहते हैं, कहाँ फंसे हैं, क्यों फंसे हैं, क्या करेंगे, कब तक करेंगे, या फिर मुझे उनसे बात ही नहीं करनी। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। अगर मैं 11 से 20 तारीख की बात करूँ नवंबर में, तो ऐसा लग रहा है कि जहाँ आपने मन बना लिया था कि मुझे तो इस पर्सन से तब तक बात नहीं करनी जब तक ये क्लियरली मुझे नहीं बताते, लेकिन वो मूड आपका थोड़ा सा चेंज होता हुआ दिखाई देता है। ऐसा लग रहा है कि जैसे फिर आप सोचोगे कि यार मेरा तो मन ही नहीं लग रहा इस पर्सन के बिना, चलो क्या है, जब होगा जो होगा तब देखा जाएगा, अभी क्यों रिश्ता मैं बिगाड़ रहा हूँ अपना या बिगाड़ रही हूँ अपना। तो हो सकता है ऐसी सिचुएशन में ना आप धीरे धीरे उनसे अगेन थोड़ी थोड़ी बात करना शुरू कर दो। वैसे ही वाइब्रेशंस हैं। एंड नवंबर के लास्ट 10 डेज में मैं स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि अगेन ऐसी एनर्जी रहेगी आपकी कि आपको लगेगा कि यार इस पर्सन का कुछ नहीं हो सकता, इसके ऊपर एफर्ट्स लगाना ही बेकार है। या तो हो सकता है कि आपको कोई ऐसा बोले कि यार कोई ज़रूरत नहीं है इस पे अटेंशन देने की, एंड अगेन आप you know इस पर्सन से थोड़े से नाराज़ होते हुए दिखाई देते हो। अगर मैं ओवरऑल कनेक्शन के बारे में बात करूं तो शुरू के 10 दिन हो सकता है आपको किसी किस्म की क्लैरिटी आपके पर्सन से मिल जाए, ठीक है। अलग-अलग लोगों से फ्रेंड्स अलग-अलग थिंग्स रेजोनेट करेंगी एंड अलग-अलग थिंग्स आप लोग रिसीव भी करोगे। एंड अगले 10 दिनों में हो सकता है कि आपके पर्सन ना धीरे-धीरे आपसे प्यार से बात करने लगे, या फिर कुछ लोगों के लिए शुरू के 10 दिनों में आपके पर्सन you know आप पे कोई गुस्सा दिखाएं, आपसे कोई नाराज़गी दिखाएं और फिर आपको मनाने की कोशिश करें। और आखिरी 10 दिनों में मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपकी तरफ रोमांटिकली और फिज़िकली काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड फील करेंगे। एंड अगर उन्हें कोई मैनिपुलेट कर रहा है आपके अगेंस्ट या जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है आप दोनों के बीच में, उसको आपके पर्सन टोटली इग्नोर और अवॉइड करके 110% अटेंशन आपको देंगे, आपकी तरफ काफ़ी खींचेंगे और फटाफट से रोमांटिक जर्नी को शुरू करने की पूरी कोशिश करेंगे। देखो, king of wands, king of wands, what a coincidence. <laughs> बहुत ही ब्यूटीफुल से कार्ड्स हैं। अब हम चेक करते हैं नवंबर 2023 की और energies आपके कनेक्शन की। ओम साई राम। टू ऑफ कप्स की एनर्जी है। ओवरऑल energies ऐसी हैं कि अगर आप लोग you know reunion के लिए या साथ में टाइम स्पेंड करने के लिए, वहाँ पे भी एस ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर भी एस ऑफ सोर्ड्स, या फिर क्लैरिटी के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो नवंबर 2023 में उस परेशानी से आप लोग बाहर निकल सकते हैं। आपको अपने पर्सन के रिगार्डिंग, इस कनेक्शन के रिगार्डिंग कोई बिग क्लैरिटी मिल सकती है, जिसके बाद आपकी कंफ्यूजन दूर हो सकती है। क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, आप प्लान कर सकते हैं एंड थोड़ी सी मन को तसल्ली मिलती हुई दिखाई देती है। और चेक करते हैं, फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, द High Priestess की एनर्जी है। ऐसा लग रहा है कि आपकी इंट्यूशन काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगी एंड इंट्यूटिवली आप बहुत सारी गाइडेंस और साथ ही में अगर मैं बात करूं तो क्लैरिटी इस कनेक्शन के रिगार्डिंग रिसीव करेंगे। एंड आप में से बहुत सारे लोगों के पर्सन आपको काफ़ी ज़्यादा फॉलो करेंगे, वैसी भी वाइब्रेशंस आ रही हैं। एंड टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ऐसा लग रहा है कि अगर आपके पर्सन ना अभी तक सारी चीज़ों को ग्रांटेड ले रहे थे तो अब वो इस भ्रम से बाहर निकलेंगे। उन्हें समझ में आएगा कि कुछ भी ग्रांटेड नहीं है। अगर मुझे इस कनेक्शन को प्राप्त करना है, अगर मुझे आप चाहिए तो मुझे एफर्ट्स लगाने होंगे। तो वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। अब मैं चेक कर रही हूँ फ्रेंड्स कि फाइनली आप लोगों के लिए क्या एडवाइस है। ओम नमः शिवाय। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए क्या एडवाइस है। फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है आपको पर्सनल रीडिंग्स की नीड है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर डिटेल चेक कर सकते हैं और बुक करवा सकते हैं। डिटैच, डिवाइन आपको कह रही है कि अगर आपको लगता है कि इस कनेक्शन से या इस पर्सन से आप ओवर अटैच हो गए हैं एंड अब आपका मन किसी भी और काम में, सिचुएशन में या जगह पर नहीं लग रहा है, तो नवंबर में थोड़ा सा डिटैच रहिए, जिसके बाद होपफुली आपके पर्सन चीज़ों को ग्रांटेड लेना बंद कर देंगे एंड एंड इस कनेक्शन में एफर्ट्स लगाएंगे। ओपन अप होने की ज़रूरत है थोड़ा। अगर आप अपने पर्सन से क्लैरिटी चाह रहे हो तो कहीं ना कहीं क्लियर कट कम्युनिकेशन करने की आपको भी नीड है कि आप क्या चाहते हो। हो सकता है आपके पर्सन भी यही सोच रहे हों कि आप उन्हें क्लैरिटी नहीं दे रहे हो।
Take the lead. Divine आपको अगेन यही समझा रही है कि इस कनेक्शन में कुछ डिसीज़न आपको स्ट्रांगली लेने हैं एंड उन डिसीज़न को लेने के लिए आप हेजिटेट ना हो, स्ट्रांगली लें। अगर आपको लगता है कि आपको मूव ऑन कर लेना चाहिए, आपको डिटैच हो जाना चाहिए या आपको पोज और ब्रेक ले लेना चाहिए, तो आपको ले लेना चाहिए, ठीक है। ओवर थिंक मत करें एंड जो आपको ठीक लगता है कॉन्फिडेंटली वो डिसीज़न लें। फीलिंग अलोन, आप में से कई लोग ना नवंबर के मंथ में हो सकता है काफ़ी अलोन फील करें, तो ऐसे में आपको हीलिंग करवानी चाहिए, ठीक है। हीलिंग करवाइए, अपने पर्सन को हीलिंग वाइब्रेशन सेंड कीजिए, देन ऑटोमेटिकली आप लोगों का कनेक्शन ग्रो होगा, ठीक है। एंड अगेन यही वाइब्रेशन आ रही है जो कि मैंने pile 1 को भी कहा था। अगर आप लोग ओवर इमोशनल हैं, नेगेटिव हो जाते हैं, बात बात में रोने लगते हैं, तो थोड़ा सा नाइट में बाहर निकलिए, चंद्रमा को देखिए, तारों को देखिए, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए एंड शांति में थोड़ा सा टाइम ज़रूर स्पेंड कीजिए। शांत रहकर एकदम, अ, होता है ना कि हम चंद्रमा से हीलिंग वाइब्रेशन कैच कर रहे हैं, तारों से कैच कर रहे हैं, उनके साथ अपनी मन की फीलिंग शेयर कर रहे हैं और ख़ुद के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ये डेफिनेटली आपके कनेक्शन को काफ़ी ज़्यादा हील करेगा। Thank you so much for watching friends, have a good day, take care.